Good morning children, standard four, subject Hindi, भाषा क्लास, लेसन 15, हमारा देश हमारी सोच। इस पाठ में देश की विकास एवं देश की स्वच्छता के विषय में बतलाया गया है। किसी समय जर्मनी विज्ञान के क्षेत्र में संसार के सभी देशों से आगे था। हिटलर वहाँ का शासक था। उसके नाम से सारा संसार कांपता था। यह घटना उसी देश की है। हिटलर जर्मनी का शासक था। उस समय जर्मनी विज्ञान के क्षेत्र में सबसे आगे था। एक दिन एक विदेशी जर्मनी की एक सड़क पर चला जा रहा था। मार्ग में उसने किसी दुकान से केले खरीदे। विदेशी ने केले तो खा लिए, परंतु उनके छिलके सड़क पर ही फेंक दिए। उसके पीछे पीछे एक जर्मन नागरिक सड़क पर चला जा रहा था। उसने सड़क पर पड़े उन केले के छिलकों को उठाकर कूड़ेदान में डाल दिया और उस विदेशी के पास आकर बोला, आप विदेशी हैं ना? जी हाँ, विदेशी ने उत्तर दिया। शायद इसलिए आप हमारे देश के नियमों को नहीं जानते हैं। जर्मन नागरिक ने कहा, क्या आपके देश के नियम जानना आवश्यक है? विदेशी ने प्रश्न किया। जी हाँ, अत्यंत आवश्यक है, जर्मन नागरिक ने उत्तर दिया। विदेशी ने फिर पूछा, आपके देश का नियम जानना हमारे लिए क्यों जरूरी है? जर्मन नागरिक ने विदेशी को समझाया, जिससे ना तो हमसे किसी को कोई हानि पहुँचे और ना ही हमारे देश को कोई हानि पहुँचा सके। तो एक दिन एक विदेशी व्यक्ति जर्मन की सड़क पर चल रहा था और केले खाकर उसने छिलके सड़क पर ही फेंक दिया। जर्मन नागरिक उसके पीछे चल रहा था। केले के छिलकों को उठाकर कूड़ेदान में डाला और उस विदेशी के पास आकर कहा, आप विदेशी हैं ना, इसलिए आप हमारे देश के नियम को नहीं जानते हैं। विदेशी ने जर्मन नागरिक से कहा, आपके देश के नियम जानना जरूरी है। जर्मन नागरिक ने उसे समझाया, ना तो हमसे किसी को हानि पहुँचे और ना ही हमारे देश को कोई हानि पहुँचा सके।
विदेशी की बात सुनकर जर्मन नागरिक ने कहा, आप जानते हैं, प्रत्येक व्यक्ति अपने घर को साफ़ सुथरा रखना चाहता है। घर में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति का दायित्व है कि वह देखे कि कहीं उसके घर को कोई हानि तो नहीं पहुँचा रहा है। अभी उसकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि विदेशी बीच में ही बोल पड़ा, यह देश है, आपका घर तो नहीं। यही तो आपकी भूल है। वास्तव में हमारा देश ही हमारा वास्तविक घर है। घर की भांति देश की रक्षा करने का दायित्व भी हम पर ही है। नागरिक ने विदेशी को समझाने का प्रयत्न किया। क्या मैं अपना अपराध जान सकता हूँ? विदेशी ने पूछा। तो विदेशी की बात सुनकर जर्मन नागरिक ने कहा, सभी व्यक्ति अपने घर को साफ़ सुथरा रखना चाहता है और घर में रहने वाले सभी व्यक्ति का ज़िम्मेदारी होता है कि घर को कोई हानि तो नहीं पहुँचा रहा है। यह देश है, आपका घर नहीं, जर्मन नागरिक ने उसे समझाते हुए कहता है। वास्तव में हमारा देश ही हमारा वास्तविक घर है, इसलिए देश की रक्षा करने का दायित्व भी हम पर है। फिर विदेशी ने कहा, क्या मैं अपना अपराध जान सकता हूँ? नेक्स्ट पैराग्राफ। जी हाँ, आपको केले के छिलके सड़क पर नहीं फेंकना, फेंकने चाहिए थे। इन पर पैर पड़ जाने से कोई फिसल कर गिर भी सकता है, उसे चोट भी लग सकती है। इसके अतिरिक्त सड़क पर कचरा फेंकने से सड़क गंदी दिखाई देती है। अतः राष्ट्रीय संपत्ति को हानि पहुँचाने वाला व्यक्ति देश का शत्रु ही समझा जाएगा। एक तो आप विदेशी हैं, उस पर आप हमारे देश के नियम कानून नहीं जानते। जर्मन नागरिक ने विदेशी को समझाने का प्रयास किया। जर्मन नागरिक ने कहा, आपको केले के छिलके सड़क पर नहीं फेंकने चाहिए थे, इससे कोई भी फिसल कर गिर सकता है, सड़क गंदी दिखाई देती है तथा राष्ट्रीय संपत्ति को हानि पहुँचाने वाला व्यक्ति शत्रु समझा जाता है, जा सकता है।
तब मुझे क्या करना चाहिए? विदेशी ने पूछा। यदि आप जर्मनी में घूमना चाहते हैं तो पहले आप यहाँ के नियम कानून को, कानून जान लीजिए। जर्मन नागरिक ने विदेशी की, को सलाह दी। यानी यदि आप जर्मनी में घूमना चाहते हैं तो पहले यहाँ के नियम कानून जानना, जान लेना चाहिए। विदेशी ने प्रश्न किया, यह कैसे होगा? जर्मन नागरिक ने कहा, आइए मेरे साथ चलिए, मैं आपकी सहायता करूँगा। वह उस विदेशी को अपना अतिथि बनाकर अपने घर ले गया। वहाँ उसने उस विदेशी को कई दिन तक अपने यहाँ रखा। उसने विदेशी की खूब आवभगत की और उसे अपने देश के नियम कानून की पुस्तक भी दी। विदेशी ने बड़े ध्यान से पुस्तक का अध्ययन किया। तो यहाँ जर्मन नागरिक ने उस व्यक्ति को अतिथि बनाकर अपना घर ले गया और उस विदेशी को कई दिन तक अपने यहाँ रखा। उसने विदेशी की खूब मेहमानबाजी की। उसे अपने देश की नियम कानून की पुस्तक भी दी। पुस्तक पर राष्ट्रीय संपत्ति की रक्षा के बारे में लिखा गया था और देश की हानि पहुँचाने वाले व्यक्ति के लिए कठोर दंड देने का नियम भी था। नेक्स्ट पेज। पुस्तक में राष्ट्रीय संपत्ति की रक्षा पर विशेष बल दिया गया था तथा देश को हानि पहुँचाने वाले व्यक्ति के लिए कठोर दंड देने का विधान था। कई दिनों तक जर्मन नागरिक का अतिथि, आतिथ्य स्वीकार करने के पश्चात विदेशी ने जर्मन नागरिक के घर से जाने की इच्छा प्रकट की। जर्मन नागरिक ने उसे सम्मानपूर्वक विदाई दी। उसके पश्चात विदेशी को जर्मनी में जब तक वह वहाँ रहा, कोई कष्ट नहीं पहुँचा। यानी जर्मन नागरिक ने विदेशी को सम्मानपूर्वक विदाई दी। अतः इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि अपने देश से प्रेम करना तथा उसकी संपत्ति की रक्षा करना प्रत्येक नागरिक का अपना कर्तव्य होना चाहिए। धन्यवाद।